Hello friends, welcome to channel Archana's fashion designing. आज का हमारा टॉपिक है prints. So what is the print? Print का मतलब होता है डिज़ाइन जो कलर से फैब्रिक पे किया जाता है, that is the print. So print कैसे करना है वो आज हम यहाँ पे सीखने वाले हैं। सो, सबसे फर्स्ट जो प्रिंट है that is the floral. Floral print के लिए उसका मीनिंग होता है फूलों का प्रिंट। सो फूलों की डिज़ाइन जो होती है फूल पत्तियों की, so that is the floral. So इसमें बहुत सारे अलग अलग टाइप के फूल आते हैं, आपको जो भी पसंद है। Uh, कोई भी शेप यहाँ पे आप जस्ट ड्रॉ कर लेना। लाइक like यहाँ पे मैं बस एक लोटस के जैसे मैं दिखा रही हूँ, कली मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है। ये प्रिंट के लिए मैंने कुछ बेस नहीं लिया है, जस्ट I am showing कि वाइट कलर का बैकग्राउंड है और उस पर ये प्रिंट है, इसलिए मैंने बेस कलर नहीं किया हुआ है। ऑल राइट, सो बहुत ही सिंपल मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ। सो that is कि मेरा जो फैब्रिक है ऑन that ये से फूल है। सी आप जब फैब्रिक देते हो, ले, लेते हो तो मोस्ट ऑफ उस पर कुछ प्रिंट होते हैं। सो प्रिंट्स फैब्रिक का सिलेक्शन उसके प्रिंट पे डिपेंड होता है, उसके कलर कॉम्बिनेशन पे होता है। सो uh, so आपको भी जब आप ड्रेस डिज़ाइन करते हो सो that time आपको ये बहुत मैटर होता है कि आपने क्या प्रिंट एंड क्या कलर कॉम्बिनेशन उसके लिए चूज़ किया है, because आपके जो स्केचेस होते हैं उनका सिलेक्शन जो होता है so that is depends on your combinations. जो कलर कॉम्बिनेशन आपने यूज़ किया है उस पर क्या डिटेलिंग आपने दिखाया है, it means कि प्रिंट क्या दिखाया है, टेक्सचर क्या यूज़ किया है और कलर कॉम्बिनेशंस आपने क्या यूज़ किए हैं, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सो, ये सब डिटेलिंग्स आपने सीख लेने चाहिए सो that आप जो स्केचेस बनाते हो ना सो वो अट्रैक्टिव होते हैं एंड यस उनका सिलेक्शन जल्दी हो जाता है। Because fashion designers जो होते हैं उनको इंडस्ट्रीज़ में जॉब जो होता है वहाँ पे ड्रेसेस डिज़ाइन करने होते हैं। जब हम ड्रेस डिज़ाइन करते हैं सो उस ड्रेस पे क्या प्रिंट होगा, एम्ब्रॉयडरी कैसे होगा, ये भी हमें ही डिसाइड करना होता है, बताना होता है। और वो जो हमने डिज़ाइन किया हुआ है उसका सिलेक्शन जो होता है that is completely based on कि वो कैसे उसका लुक है, दिखता कैसा है। तो ये आपने जो बनाया हुआ स्केच है उसे ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए you has to use the prints, textures, colour combinations perfect. So now see ये जो बॉर्डर्स है ऐसे नहीं, यहाँ पे मैंने कंप्लीट शेप दिखाया है, फिर उसके बाद जो बॉर्डर्स आप देख रहे हो सो कहीं छोटा दिखेगा, कहीं हाफ होगा, कहीं तो ये नेचुरल होता है, मतलब आप जो प्रिंट्स इवन ड्रेसेस पे भी हम सीखने वाले हैं कि प्रिंटेड ड्रेस कैसे बनाना है, तो तब आप सीखोगे ही। लेकिन यहीं पे हम दिखा रहे हैं कि कॉर्नर्स जो होते हैं, मतलब कपड़ा अगर मैंने हार्ट शेप में कट कर लिया है तो वो कैसे कट होगा, तो कोई फूल पूरा दिखेगा जो सेंटर में है और जो साइड में जाने वाले जो है तो हाफ दिखेगा, लेकिन वो भी सब एक सेम डायरेक्शन में नहीं है, कोई क्रॉस हो रहा है, कोई हाफ दिख रहा है, कोई फोर थ्री फोर्थ है। तो इसी तरह से आपको जो भी है प्रिंट बनानी होती है। So this is see simply beautiful. मैंने ये एक फ्लोरल प्रिंट यहाँ पे बनाई है, फूल और मतलब फूल की कली जो होती है वो मैंने यहाँ पे डिज़ाइन दिखाया है एंड उसका उसके बाद जो है उसकी मैंने स्टेम दिखाई है। Now the this is the floral print. आप यही नहीं, आप और भी बहुत सारे फूल आते हैं, सो अलग-अलग फ्लावर्स को आप यहाँ पे बना सकते हो, कोई भी शेप ले लो। So that is the floral print. Practice करना, बहुत सारे अलग-अलग ये जो प्रिंट मैंने अभी सिखाया उससे रिलेटेड आप अलग-अलग प्रिंट्स के प्रैक्टिस करो सेपरेटली। Now यहाँ पे मैं दिखाने वाली हूँ nursery print. So what is nursery print? So nursery मतलब बच्चे जो होते हैं, छोटे बच्चे, तो उनके गारमेंट्स पे आप क्या प्रिंट दिखाओगे, that is the nursery. So like आपने अगर देखा होगा छोटे बच्चों के गारमेंट्स, तो उन पे मोस्ट ऑफ अल्फ़ाबेट्स होते हैं, ए बी सी डी लिखा हुआ होता है। सो सी मैं ये येलो बेस मैंने दिया है, मोस्ट ऑफ ये याद रखना कि चिल्ड्रंस जो होते हैं, छोटे बेबी जो होते हैं, आ, उनको डार्क कलर्स पसंद होते हैं। सो प्राइमरी कलर्स जो होते हैं ना हमारे, red, yellow, blue, most of वो कलर ज़्यादा यूज़ करने हैं। अट्रैक्टिव कलर्स होने चाहिए, आई कैची, क्योंकि द लुक प्रिटी एंड उनका भी मूड जो होता है that depends on the colours. So बच्चों के लिए मोस्ट ऑफ फ्रेश कलर्स आपने चूज़ करने चाहिए। सी ए बी सी डी मैंने लिख लिया है। उसके बाद हम यहाँ पे मैं कुछ कार्टून्स भी आप ड्रॉ कर सकते हो, या मैं यहाँ पे फ्रूट दिखा रही हूँ, लाइक चेरी मैं यहाँ पे दिखाऊंगी। सो फॉर that मैंने ये रेड कलर यूज़ किया है। अगेन इसकी स्टेम में ग्रीन से दिखा रही हूँ। एंड not necessary कि you has to use the perfect mean cherry red colour का है तो रेड ही दिखाना है आपको। You can use colours as your choice, या बेस कलर क्या है, मतलब कि नीचे अगर मेरा रेड कलर है तो रेड पे मैं रेड नहीं दिखा सकती। You can change the colours because designing में no limits, there are no restrictions and limits of colours. जो भी आप डिज़ाइन करते हो आपके माइंड से करो, बट समवेयर रिलेटेड भी होना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट अपोजिट कर दिया तो वो मैच भी नहीं करता है। सी मैंने यहाँ पे चेरीज बना लिया है, ए बी सी डी लिखा हुआ है, एंड then और कुछ उसमें ऐड करना है तो you can. So like सो कलर्स जो है ना वो आपको सिलेक्ट करने हैं एज पर your print. सी बहुत ज़्यादा भी नहीं करना है कि वो ऑड नहीं लगे, इसलिए मुझे लगता है now this is enough, क्योंकि और मैं ज़्यादा कुछ करने जाऊँगी तो वो गॉडी लुक आ जाता है। सो समवेयर हमें वो भी सोचना है। So this is the nursery print, A B C D and cherry मैंने यहाँ पे दिखाई होगी, and show the strawberry cartoons हम वहाँ पे दिखा सकते हैं, टेडी बियर्स वगैरह ऐसे कुछ भी हम दिखा सकते हैं। So that is the nursery print. Now the next one is geometrical print. So geometrical means क्या होता है ना, मैथमे-, ज्योमेट्री में जो भी अलग-अलग शेप्स जो आते हैं, सो वो शेप्स हमें प्रिंट में दिखाने हैं। So this is the geometrical print. So geometrical print के लिए मैंने रेड बेस बनाई, बनाया हुआ है यहाँ पे। एंड now सी मैं इसमें ट्रायंगल शेप मैंने यहाँ पे दिखाया है। This one is triangle again. Okay, see geometrical prints जो होते हैं ना, this print is mostly go with the formal wears, मतलब जो फॉर्मल ड्रेसेस जो होते हैं उनके लिए ज्योमेट्रिकल प्रिंट ज़्यादा सूट होता है। सो फॉर्मल वेयर डिज़ाइन करते हो तो तब आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि फ्लोरल प्रिंट ज़्यादा नहीं यूज़ होता है, फ्लोरल में कैजुअल लुक आता है या तो फिर थोड़ा सा ओकेजनल लुक आता है। So you can go for the geometrical print when you design the formal wears. Okay, so क्या होता है, जो परफेक्ट अगर आपने प्रिंट सेलेक्ट किया तो उसमें वो इफ़ेक्ट जल्दी आ जाता है, आपको ज़्यादा कुछ डिज़ाइनिंग करने की ज़रूरत नहीं होती है। फिर सी मैंने यहाँ पे हार्ट शेप, ये जस्ट मैंने आपको प्रेजेंटेशन के लिए हार्ट शेप लिया है। नीचे का बेस आप कोई भी शेप आप दिखा सकते हो, एनी शेप्स आप ड्रॉ कर सकते हो। You can do the practice just in the squares also. So ये हार्ट्स मैंने यहाँ पे बनाए हैं। हार्ट के अंदर यहाँ पे मैं ट्रायंगल शेप का ऐसे कुछ बनाया है। Now with that addition see this circle, हर एक ट्रायंगल के कॉर्नर में मैं ये सर्कल बना रही हूँ। So that is something different. ये मेरा पैटर्न हो गया है। You can add one more ring. आपको जैसे करना है बस आप डिज़ाइन जो है आपके माइंड से करो कि क्या अच्छा लगेगा, सोचो और बनाओ, ठीक है।
सो, जहाँ पे आपको अच्छा लगता है कि ये अभी ये अच्छा लग रहा है, then you stop, मतलब और ज़्यादा नहीं करना है, because क्या हो जाता है आप एक्स्ट्रा करने जाते हो तो उसमें कुछ मिस्टेक होने का चांसेस होता है। सो जब आपको लगता है कि now it is good, so stop that. Okay, see जो दो सेंटर थे, मतलब जो दो रिंग्स मैंने येलो कलर से बनाई, सेंटर में मैंने ब्लू कलर दिखाया है। ये सब पार्ट जो होता है डिज़ाइनिंग का, that is the imaginary. आप सोचो, जो इमेजिन करोगे कि ये कैसे लग सकता है, सो आपके माइंड में जो कंसेप्ट है वो जस्ट ऑन पेपर हमें करना होता है। सो और ऐसा नहीं है कि जो हमने पेपर पे बना दिया वही फाइनल होने वाला है। इफ़ आप सोचते हो कि नहीं ये अच्छा नहीं लगेगा, then again दूसरा कुछ बना लो। So this is the geometrical print. So triangle, squares, आप अलग-अलग शेप्स बना सकते हो। Not necessary कि सारे जो ज्योमेट्रिकल शेप्स है वो एक ही इसमें बनाना है। कभी आप चेक्स स्क्वायर बना सकते हो, कभी ट्रायंगल्स को यूज़ कर सकते हो, और बहुत सारी जो शेप्स होते हैं उनको आप यूज़ कर सकते हो for this print. Now here मैं स्टार्ट करने वाली हूँ एनिमल प्रिंट्स को। सो, उसमें सबसे फर्स्ट जिराफ प्रिंट मैं दिखाती हूँ। सो जिराफ दिखाने के लिए मैंने यहाँ पे बेस कलर बना लिया है, beige colour. Okay okay now giraffe print हम स्टार्ट करने वाले हैं। सो एनिमल प्रिंट्स जो होते हैं उनमें बहुत सारे एनिमल्स होते हैं, उनमें से जिराफ जो होता है उसका प्रिंट दिखाने के लिए यहाँ पे क्या किया है ना, बेज कलर जो होता है, लाइट ब्राउन कलर, उसका बेस मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है। नाउ उसके ऊपर जो प्रिंट होता है तो उसके लिए क्या करना है ना, डार्क ब्राउन कलर लेना है। ये लाइट करने के लिए मैंने क्या किया था, ब्राउन में वाइट कलर मिक्स करके ये बेस बना लिया है। बेस कलर कैसे देने वो मेरे टेक्सचर्स का वीडियो जो है, जो है उसमें आप सीख सकते हो। सो, यहाँ पे कुछ ऐसे स्क्वायर्स एंड इरेगुलर, मतलब प्रॉपर स्क्वायर नहीं, थोड़ा सा, क्योंकि एनिमल्स जो होते हैं उनकी स्किन पे फर मतलब हेयर होते हैं, तो बहुत ही फाइन शेप्स नहीं होते हैं। एग्जैक्ट बॉर्डर आपको नहीं, थोड़ा सा हाथ को ऐसे आउटलाइंस जो है इरेगुलर आने चाहिए। सो, इस टाइप से आउटलाइनिंग मैंने किया हुआ है। सो कंप्लीट इसमें आपको वही करना है। सो ब्रॉड ऐसे, ये देखो कंप्लीट ऐसे आउटलाइन। फिर जहाँ पे ये बॉर्डर्स आ रही है, मीन हाफ शेप भी कहीं दिखेगी।
So here it is like this. मैंने ये ऐसे ये कंप्लीट किया। ओके फाइन। सो ये ऐसे मेरे बॉर्डर्स होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ये जो कॉफ़ी ब्राउन कलर है इसके में ये देखो आउटलाइनिंग शेडिंग में हमें करना है। यहाँ पे इस तरह से जो कॉर्नर्स है उनको ऐसे और फिर बीच में ऐसे शेडिंग करना है। ओके, सो ये पेंसिल से हम ऐसे कर सकते हैं। और if you don't have pencil colours, pencil colour तो मस्ट है, मतलब वो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं इलस्ट्रेशंस के लिए। बहुत सारी जो असाइनमेंट्स होती है वो बहुत इजीली हम कंप्लीट कर सकते हैं। अगर नहीं है पेंसिल कलर तो पोस्टर कलर्स जो वाटर कलर होते हैं वो भी आप यूज़ कर सकते हो, नो वरी। ओके, से ऐसे पैचेस जो होते हैं जिराफ पे स्किन, तो वो हम यहाँ पे बना रहे हैं। सो फर्स्ट मैंने लाइट बेज कलर हम जिसे कहते हैं, सो बेज कलर मतलब ब्राउन कलर, उसमें वाइट मिक्स करना है। हल्का सा येलो कलर आपने उसमें डाला तो परफेक्ट वो कलर आप, आपको मिलेगा। So brown, a little bit yellow colour and white colour, इन तीनों को मिक्स करके ये बेस मैंने बनाया था। एंड now उसके ऊपर मैंने क्या किया है ना, ब्राउन कलर के borders and coffee brown colour से मैं ये स्ट्रोक्स पहले तो दे रही हूँ बॉर्डर में, एंड then centre में ये कलर फिल करना है। So this will be the giraffe print. So अलग-अलग एनिमल्स आते हैं, जिराफ है, लेपर्ड है, डॉग में बहुत सारे प्रिंट होते हैं अलग-अलग टाइप के। उसके बाद आपको पता है डियर प्रिंट मतलब हिरन जो होती है वो भी आप बना सकते हो। सो, जितने बना सकते हो ऑब्जर्वेशन करके एक दो प्रिंट आपने सीख लिए तो बाकी आप खुद से बना सकते हो। टॉर्टोइज का होता है, बहुत सारे प्रिंट हम बना सकते हैं। स्नेक की जो स्किन होती है वो आप ट्राई कर सकते हो। So there are so many prints. अब फर्स्ट आपको क्या करना है, सेम टू सेम ट्राई करना है, मतलब जिराफ के जो बेसिक कलर जो होते हैं उसके ओरिजिनल कलर वही रिपीट करने हैं। Then you do one thing कि उसके वेरिएशंस करके देखो, मतलब जो बेस कलर है उसको चेंज करो, उसके ऊपर के कलर्स चेंज करो। सो वो एक आपका खुद का क्रिएशन होगा।
ऐसे नहीं होता है डिज़ाइनिंग में कि जो बेसिक कलर है वही यूज़ करना है, मतलब जिराफ में ब्राउन कलर होता है तो ब्राउन ही लेना है। आप क्रिएटिव प्रिंट्स भी बना सकते हो, आपके खुद के क्रिएशंस, मतलब उसमें आप अलग-अलग भी दिखा सकते हो। सो वो आपका खुद का क्रिएशन होगा, आपको सिखाना है, इसलिए मैंने ये बेसिक यूज़ किया है। When I go for the designing, dress design करती हूँ तो उस टाइम मैं चेंज भी कर सकती हूँ कलर कॉम्बिनेशंस, एंड जैसे ही हम कलर कॉम्बिनेशन चेंज कर देंगे, उसका मटेरियल चेंज करेंगे, so that will be the different pattern. So यही बेसिक स्किल होता है कि डिज़ाइनिंग करना है, अलग कुछ करना है तो मतलब क्या है, तो प्रिंट्स को चेंज कर दो, एम्ब्रॉयडरी को चेंज करो, बेसिक फैब्रिक को चेंज करो, that will be your own design. Okay, see, so ये जिराफ प्रिंट यहाँ पे रेडी हो गया है। Now the leopard print. So leopards के लिए मैंने क्या किया है ना, तो ये लाइट ब्राउन कलर, मतलब बहुत ही हल्का सा ब्राउन मैंने मिक्स किया है वाइट में, उसका मैंने ये बेस दिया हुआ है। सो now ये ब्लैक कलर है, इससे मैं ऐसे हिंदी में जो हम तीन और छः लिखते हैं उसके जैसा मुझे यहाँ पे सी तीन और छः ऐसे, सो थ्री एंड सिक्स हिंदी या मराठी में हम जो लिखते हैं, सो लाइक this ऐसे या जिगजैग ऐसी कुछ लाइंस बनानी है। इसके लिए आप स्केच पेन भी यूज़ कर सकते हो, that will be very easy to show the effect. Okay, so ये ऐसे, ओके, सी जैसे मैंने बताया ना कि कॉर्नर्स जो होते हैं, बॉर्डर्स जहाँ पे कट हो रहा है फैब्रिक हमारा, तो वहाँ पे शेप कंप्लीट नहीं दिखेगा। सो that is important कि वहाँ पे आपको सिर्फ थोड़ा सा ही पार्ट दिखाना है, बट उसे एम्प्टी नहीं रखना है। खाली रख दोगे, छोड़ दोगे तो फिर वो रियल इफेक्ट नहीं आता है। Then हमने ये लाइट ब्राउन कलर लिया है एंड इसमें ऐसे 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 जिगजैग फीलिंग करना है, थोड़ा सा वो बेस भी दिखना चाहिए। एज ये स्किन जो होता है, जैसे मैंने बताया कि हेयर होते हैं एनिमल्स पे, तो प्लेन शेप्स नहीं आते हैं, मतलब जो तीन और छः में हम जो लिखते हैं वैसा कंप्लीट वैसा ही नहीं लिखना है। सो जिगजैग कर देना है उसको, थोड़ा सा ऐसे ऐसे पेंसिल को हिला देना है, सो उससे वो इफेक्ट आता है परफेक्ट, राइट। ओके, सो थोड़ा सा मैंने ब्राउन बीच में थोड़ा वो हल्का सा वाइट डॉट, मतलब वो बेस है वो भी दिख रहा है।
सो अनटिल जब तक आपको परफेक्ट नहीं लगता है you do your colouring. इसके लिए मैंने जैसे बताया कि आप स्केच पेन भी यूज़ कर सकते हो, you try with the sketch pen, अच्छा इफेक्ट आता है उससे भी एंड जल्दी हो जाता है complete. Okay, so giraffe print है, एनिमल प्रिंट्स को आप स्केच पेन्स भी यूज़ कर सकते हो। अलग अलग मीडियम यूज़ क्या करके देखना। सो, क्या होता है कि आपका वर्क ईजी एंड फास्ट हो जाता है if we use the perfect medium. Okay, see तो याद रखो मैंने क्या यूज़ किया है, ब्लैक कलर से ये थ्री सिक्स और उसके बाद ब्राउन कलर मैंने लिया था और उससे मैंने ये बीच में अगेन पैच बनाया है। ओके, सो ये प्रिंट भी काफ़ी चलता है, बहुत अच्छा दिखता है इसका इफ़ेक्ट। इसे आप यूज़ कर सकते हो एक पिकनिक वेयर्स वगैरह जो बनाते हैं या फिर what ever कोई स्टाइलिश कॉस्ट्यूम डिज़ाइन कर रहे हो, so there you can use this print. So animal prints भी बहुत अच्छे लगते हैं ड्रेसेस में, एक्सेसरीज़ को भी अच्छे लगते हैं, शूज़ या टाई बो उनके लिए भी ये सूट करते हैं। इवन टॉप्स जो होते हैं, टी शर्ट्स होते हैं, उनमें भी ये प्रिंट्स अच्छे लगते हैं। सो डिज़ाइनिंग करते हो तो प्रिंट्स उसमें यूज़ करो, सो आपका ड्रेस जो होता है वो कंप्लीट लुक आता है एंड इंटरेस्टिंग पैटर्न हो जाता है। All right, so if you think कि कुछ एम्प्टी लग रहा है, स्पेस है ज़्यादा, सो ऐड और थोड़े से ऐड कर लो। ओके, इनमें भी आप कलर कॉम्बिनेशंस चेंज कर सकते हो। बेस कलर चेंज करो, प्रिंट का कलर चेंज करो, that will be your own design. Okay, so this is the leopard print. Now Dalmatian dogs जो होते हैं, सो डॉग का प्रिंट जो होता है, सो उनमें ब्लैक एंड वाइट कलर होता है। सो उसके लिए भी आपको क्या करना है, यही ऐसे जिगजैग पैचेस आपको यहाँ पे दिखाने हैं। For this you can use again sketch pen, आपने यूज़ किया तो भी चलेगा।
जैसे लेपर्ड में किया है वही, सिर्फ थोड़ा सा ये ब्लैक इसमें हो, होता है, सिर्फ colour black and white colour के पैचेस होते हैं। ये जो डॉग्स होते हैं ना, डालमेशियन डॉग्स कहते हैं उन्हें, सो इन पे ये ओनली ब्लैक एंड वाइट होता है। अगेन यही आपने कलरफुल बनाए तो वो कुछ अलग दिखेगा design. Okay fine, so this one is the Dalmatian dog print मेरा यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। नाउ सो ये जो है अभी हमने किए ये एनिमल प्रिंट्स है। एनिमल में और काफ़ी सारे आते हैं, जैसे स्नैक प्रिंट वगैरह मैंने बताया, तो स्नैक प्रिंट ट्राई करोगे तो स्नैक का जो स्केल होता है वैसे प्रिंट बना लेना। स्नैक की स्किन बहुत शाइनी होती है तो उसके लिए आप ऊपर से क्या करना, स्पार्कल पेन्स वगैरह आते हैं वो भी यूज़ कर सकते हो। That I will show in assignment. कुछ ड्रेस हम डिज़ाइन करेंगे तो उसमें हम सीखेंगे ही वो स्नैक प्रिंट कैसे करना है, इसलिए मैंने यहाँ पे नहीं कवर किया है। So you just watch my videos, अलग अलग प्रिंट्स डिज़ाइंस आपको सीखने मिलेगी इन the dress-ups में भी, ठीक है। सो now Warli print जो होता है, so Warli print is popular from the Maharashtra. So Maharashtra में ये प्रिंट बहुत यूज़ किया जाता है। इस पे एक तो मिट्टी या तो फिर गोबर का बेस बनाया हुआ होता है दीवार पे, घर पे ये बनाया जाता है। और जो वॉल होती है उन पे मिट्टी या गोबर की दीवार, मतलब ब्राउन या ग्रीन कलर का, और उस पर वाइट कलर के ह्यूमन फिगर्स होते हैं। तो ये जो ह्यूमन फिगर होते हैं ना, it's a geometrical shapes में ये बनाना है। सी यहाँ पे मैंने ये फिगर बना लिया। Okay, so this is the Warli print. So Warli print में इमेजेस uh, होती है, मतलब ह्यूमन फिगर या लाइफस्टाइल दिखाई जाती है कि हम कैसे रहते हैं, गर्ल बॉय या लेडीज़ जेंट्स, उनके डेली एक्टिविटीज़ दिखाए होते हैं ये प्रिंट्स में। लेकिन उनमें ना ये जो शेप्स होते हैं, all the shapes are use geometrical. So मतलब फिगर बनाना है तो उसके लिए देखो ये एक्स, दो ट्रायंगल सीधा उल्टा, ऊपर सर्कल मतलब फेस, और ये ऐसे lines. Okay, so this is the geometrical shapes को यूज़ करके बनाया हुआ ह्यूमन फिगर्स। सो ये बनाए जाते हैं मोस्टली वॉल पे, घर की जो दीवारें होती है उन पे बनाए जाते हैं। वारली नाम की कास्ट है आदिवासी, सो ट्राइबल लोग जो होते हैं ये वो बनाते हैं उनके घरों पे। लेकिन ये प्रिंट इतनी पॉपुलर हो चुकी है कि नाउ पूरे वर्ल्ड से, मतलब पूरे दुनिया से इसको डिमांड है। इसका जब टेक्सटाइल में यूज़ किया जाता है, मतलब जो हम फैब्रिक्स पे इसको जब लाया गया तो अभी पूरी दुनिया से इसको बहुत सारा डिमांड है। Warli print, printed saris, dresses, हाईली डिमांडेड है, इसके पेंटिंग्स भी बहुत सेल होते हैं और कॉस्टली होते हैं काफ़ी। सो, इसमें हमें सिर्फ याद रखना है कि बेस जो होता है ब्राउन एंड ग्रीन कलर का बेसिक इसमें होता है, उस पर वाइट कलर से प्रिंट होती है। वारली प्रिंट का मैं सेपरेट सेशन लेने वाली हूँ, उसमें हम सिर्फ वारली प्रिंट के बहुत सारे अलग अलग फॉर्म्स होते हैं वो सीखने वाले। So you can learn that skills also. Okay, so वो भी हम सीख लेंगे। सो जस्ट मैंने यहाँ पे बनाया ये वारली प्रिंट बेसिक बनाया हुआ है बहुत सारे। So now the polka dot print में दिखाने वाली हूँ। So polka dot is what, base और उस पर वाइट कलर से डॉट हमें बनाने हैं। सो बेस कलर मैंने बनाया हुआ है और उस पर सर्कल्स हम बनाने वाले हैं वाइट कलर के। सो ब्रॉड सर्कल्स है ये, बिग सर्कल्स। सी मैंने बेस कलर ड्राई होने दिया है, गीले इस पर नहीं करना है और एल्स आपका जो बेस होता है, मतलब जो मेरा ब्लू कलर किया हुआ है वो स्प्रेड होने के चांसेस होते हैं। सो, पहले तो बेस कलर पूरा ड्राई होने दो, सूखने के बाद आपको वाइट कलर लेना है। जो वाइट कलर लेते हो उसमें पानी कम लेना है, और एल्स ज़्यादा लिक्विड कलर लिया आपने तो वो बेस कलर अगेन उसमें मिक्स होने का चांसेस होता है। Okay, so this is the polka dot print. So बड़े बड़े round dot, there is a small mistake, that is the polka dot जो होते हैं वो स्मॉल होते हैं। This one is the bobby print. So bobby print में क्या होता है, सो बड़े सर्कल्स आते हैं। So this is the bobby print. Bobby print में मैंने क्या किया है, देखो बेस कलर बना लिया है और उसमें वाइट कलर से ये डॉट बनाने हैं। ओके, सी अब भी हमने पोल्का डॉट जो है, ओके सी नाउ हमने बॉबी प्रिंट कंप्लीट किया है यहाँ पे। सो बॉबी प्रिंट में क्या किया हमने, बेस कलर बनाया, एक बेस कलर देख के उसके ऊपर वाइट कलर से डॉट किए हुए। इसके लिए मैंने नीचे जो कलर दिया था उसे सूखने दिया है, पूरा ड्राई होने के बाद वाइट कलर लेके उस पर ये डॉट दिखाने हैं। So this is the bobby print. Okay, ये नॉट नेसेसरी कि वाइट कलर से ही देने हैं, आप अलग कलर्स भी ले सकते हो, जैसे कि white on a black. So white colour का बेस लेके उस पर ब्लैक कलर के डॉट। सो बॉबी नाम का मूवी आया था in the seventies and eighties में, तो उस मूवी में भी जो एक्ट्रेस है उसने पहना हुआ ड्रेस जो था उस पर ये प्रिंट था and that is very popular nowadays also, वो ट्रेंडी लगता है अगर पहनते हैं तो। Okay, so this is the Bobby print, the big dot. Okay, and what is the polka dot? अभी हम पोल्का डॉट कंप्लीट करने वाले हैं। So the polka dots are plain colour and उस पर अ वेरी स्मॉल डॉट, ये जो है इसे पोल्का डॉट कहा जाता है। So this is dotted print. See base देखिए मैंने जस्ट क्या किया है, वाइट कलर से यहाँ पे ये dot. Instead of white you can use another colour, but most of white is go with the polka dot print. So base कोई भी कलर का डिफरेंट एनी कलर आप ले सकते हो एंड उस पर वाइट कलर के ऐसे डॉट देने हैं बहुत ही छोटे छोटे। So this is the polka dot print. Okay fine. Now the next one is text print. What is the text? Text मतलब जो अल्फ़ाबेटिकल होते हैं, सो उसमें आपको जैसे टी शर्ट्स पे सेंटर में प्रिंट होता है वो भी दिखा सकते हो, और न्यूज़पेपर आपको पता है। सो न्यूज़पेपर में जैसे होता है, सो जैसे कि जो भी उसमें हेडिंग होते हैं, टाइटल्स होते हैं, सो टाइम्स नाम मैंने यहाँ पर लिखा है। ओके, इसमें भी आप कलर्स यूज़ कर सकते हो। सो, ये करने के लिए आपको क्या है ना, पेन भी यूज़ कर सकते हो एंड आपको क्या करना है जो भी है, सो, बहुत ही क्लोज एंड स्मॉल इसमें लिखते जाना है। Just you has to complete. आप ऐसे कुछ राइटिंग्स जो होते हैं, लाइंस भी दिखा सकते हो। देन कुछ आप देखते हो न्यूज़पेपर पे तो कलरफुल कुछ कॉलम्स होते हैं, ये ऐसे कुछ कॉलम्स होते हैं एडवर्टाइज के या वॉटेवर, और उनमें भी लिखा हुआ होता है। सो आप वैसे भी कर सकते हो, but writing is must. So आपको वहाँ पे लिख देना है।
सो आपको जस्ट स्क्रिप्ट जो है कुछ भी यहाँ पे लिखते जाना है। नंबरिंग्स होते हैं कभी-कभी तो वो भी दिखा सकते हो आप, उसमें कुछ अल्फ़ाबेट्स होते हैं, आ, कुछ न्यूमेरिकल्स इमेजेस होती है, कलर्स होते हैं, सो वो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। Okay, so this will be the text. So text में आप एक तो टी शर्ट्स या कुछ जो होते हैं जैसे मैंने बताया, तो उनमें जो प्रिंट होती है, नाम वगैरह लिखे होते हैं, वो भी आप दिखा सकते हो, या फिर आप जो है ऐसे न्यूज़पेपर है ना, जैसे कि न्यूज़पेपर है आपके पास समझो, और उस पर जैसे आपको दिख रहा है वो सब आप यहाँ पे लिख दो, ऐसे छोटा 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 हैंड राइटिंग्स में आप वहाँ पे लिखना है। So that will be the script या तो फिर न्यूज़पेपर या टेक्स्ट प्रिंट हम उसको कह सकते हैं। Okay, so this one is the text print. Now the plaids. So plaids का मीनिंग होता है चेक्स। सो चेक्स जो होते हैं, चेक्स भी बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं इन फॉर्मल वेयर्स। चेक्स को प्लेड कहा जाता है। सो, काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं, प्लेड्स ये वर्ड फैशन डिज़ाइनिंग में यूज़ किया जाता है। So what is the plaids? Plaid का मतलब होता है चेक्स। ओके, सो चेक्स जो होते हैं ये अगेन ज्योमेट्रिकल फॉर्म होता है, स्ट्रिप्स इसमें आती है। इनमें भी आप कॉम्बिनेशंस यूज़ कर सकते हो, अलग-अलग कलर्स आप फिल कर सकते हो। All right, okay, so the checks print जो है वहाँ पे हमने देखा है कि इसे प्लेड कहा जाता है। सो चेक्स में आप लाइंस को यूज़ करो, इसे भी अलग-अलग शेप्स में हम बना सकते हैं, कर्व लाइंस यूज़ कर सकते हैं, अ, बहुत ही अलग-अलग टाइप के आप चेक्स बना सकते हो, स्मॉल चेक्स, बिग चेक्स, मतलब चेक्स जो होते हैं उनमें और कुछ आपको डिज़ाइंस दिखाने हैं तो भी आप दिखा सकते हो। So this will be the plaid. So plaids का बेसिक मीनिंग होता है चेक्स। ओके, इसे भी कुछ डिफरेंट लुक देना है तो आप इसमें भी कुछ प्रिंट ऐड कर सकते हो।
Not necessary कि चेक्स है तो उसमें कुछ प्रिंट नहीं होगा, ये चेक्स में भी प्रिंट किया जाता है। ऑल राइट, ओके, सो इस, इस तरह से चेक्स के साथ मैंने फ्लावर्स का कॉम्बिनेशन कर दिया है। Now the abstract one. Abstract का मीनिंग होता है अपोजिट थिंग्स का कॉम्बिनेशन। सो जो अपोजिट होता है या फिर आपको जो भी दिल में आता है ना वो सब बना दो उसमें, there is no limitation. So मैं ऐसे कुछ वाटर इफेक्ट यहाँ पर लहरें दिखा रही हूँ, ठीक है। ऐसे मैं सी मर्ज कर दिया। So this will be the sea, समुंदर मैंने यहाँ पे बनाया है जैसे। Okay okay, so let it dry. तब तक मैं यहाँ पे ये सन बना लेती हूँ। अब यहाँ पे मैं ये ड्राई होने दूँ, तब तक हम इसमें सो अगेन मैं यहाँ पे दिखा रही हूँ कुछ फ्लावर्स मैं यहाँ पे बना देती हूँ। सो पानी से फूल खिल रहे हैं जैसे पानी में से, और ये जो है मैं यहाँ पे बटरफ्लाई भी दिखा सकती हूँ। आपको जो भी दिल में आता है वो जस्ट आपको बनाते जाना है। So that is the abstract. Most of abstract में हम अपोजिट कॉम्बिनेशंस भी दिखा सकते हैं, बहुत सारे प्रिंट आपकी क्रिएट हो जाती है इसमें। सो आपको जैसे जैसे लग रहा है वैसे बनाते जाओ, एंड then afterwards सी कुछ ना कुछ डिफरेंट आपको बहुत अच्छा डिज़ाइन बना हुआ मिलता है। सो यहाँ पे मैंने ये पत्तियाँ बना दी पेड़ की, ऊपर से कुछ ऐसे लीफ।
सी सन बनाया था मैंने और उसके साइड में मैंने ये पत्तियाँ दिखा दी ग्रीन कलर की, अच्छा भी दिख रहा है, डिफरेंट भी लग रहा है। So this is the abstract. Okay, real में तो ये पॉसिबल नहीं है कि ग्रीनरी एंड सन एक साथ, बट मैंने ये डिज़ाइनिंग थ्रू यहाँ पे दिखाया हुआ है। ओके, बटरफ्लाई भी दिखा दिया सन के पास। So this is the opposite, not real fact में ये पॉसिबल नहीं है, बट थ्रू द डिज़ाइनिंग हम ये सब दिखा सकते हैं। ओके, अब यहाँ पे फिश अपोजिट दिखाना है, मतलब बहुत ही अपोजिट अच्छा भी लगना चाहिए, डिज़ाइन जो होती है इंटरेस्ट, इंटरेस्टिंग भी लगना चाहिए, कुछ ऐसे नहीं कि बना दिया है और वो अच्छा नहीं लग रहा है, अलग बनाना है इसलिए, तो अच्छा भी लगना चाहिए, तो ये भी सोच के आप उसे बनाते जाओ। ओके, इनमें हम ब्रश को जस्ट स्प्रे करके भी वो जो प्रिंट जो छिटके, छिड़क जाता है, मतलब जो स्प्रिंकल होने के बाद जो डॉट आते हैं, तो वैसे भी प्रिंट्स दिखा सकते हैं। जस्ट कलर को पॉर कर दो, कहीं पे भी जो पैचेस आ जाएंगे, सो वो भी आपका एब्स्ट्रैक्ट में जा सकता है। ओके, सो बहुत ज़्यादा सोच के नहीं बनाना है, जस्ट बनाते जाना है, कुछ जो भी फॉर्म होता है। So that is the abstract. Okay, अब इसे और कुछ आपको करना है अलग, तो जैसे अभी ये बनने के बाद इस पे मैंने कुछ चेक्स या ऐसी कुछ लाइंस बना दी। ओके, सी, सो रेडी होना, होने के बाद मैंने कुछ ऐसे यहाँ पे ऐसे लाइंस भी बना दिए हैं।
ओके, यहाँ पे मैंने दिखाया पानी है, ऊपर मैंने पत्तियाँ दिखा दी है पेड़ के, और उसके बाद मून सन दिखाया था, बटरफ्लाई है, छोटे फिश है। सो बहुत सारा मैंने उसमें दिखाया हुआ है, कॉम्बिनेशन कर दिया है, लाइंस पे उसमें डाले हुए हैं। Now the music, so music जो थीम होता है तब हमें म्यूज़िकल शेप्स को यूज़ करना होता है। सो, उसके लिए म्यूज़िक you know सारे गमा सरगम जो होता है तो उसमें ये ऐसी लाइंस हम बनाएंगे और म्यूज़िक से रिलेटेड जो भी शेप्स होते हैं एक बार आप उनको सीख लो कैसे है और उनको हमें यूज़ करना है। अब ऐसा नहीं है कि हमेशा हमें ये सारे लाइंस भी बनाने हैं, आप उनको अलग-अलग भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। ऑल राइट, अभी म्यूज़िक में सिर्फ ये सिम्बॉल्स नहीं आते हैं, ये जो स्क्रिप्ट होते हैं ये म्यूज़िकल स्क्रिप्ट होते हैं, सिम्बॉल्स यूज़ किए जाते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज जो होती है म्यूज़िकल लैंग्वेज होती है ये, तो ये सिम्बॉल्स को भी हम यूज़ कर सकते हैं। या समटाइम्स हम जैसे कि इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट, जैसे ये this is the musical instrument, इसका शेप हम ड्रॉ कर सकते हैं, तबला होता है। सो बहुत सारी जो इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं उनको भी हम डिज़ाइनिंग में यूज़ कर सकते हैं, वो शेप्स हम दिख-, दिखा सकते हैं। Okay, so this one is my musical print. उसके लिए भी base and colour combinations you can change. Now the next one is Patola print. So Patola is famous from the Gujarat. So उसके लिए हमें क्या करना है ना, बेस बना लिया है। ये मोस्टली साड़ीज़ की बॉर्डर पे होता है पटोला। सो इसमें वीविंग का पैटर्न होता है। क्या है कि जस्ट आपने जो भी, अ, बेस बनाया हुआ होता है उस पे हमें, okay the lines are not okay, वो दिखना चाहिए इसलिए, राइट, ओके। सो मैं ये येलो कलर से ऐसे कुछ लाइंस बना रही हूँ यहाँ पे। यहाँ पे वर्टिकल लाइंस बनाने हैं, लॉन्ग एंड शॉर्ट लाइंस बनाने हैं। सो ट्रायंगुलर इफेक्ट आता है। सो वो विजिबल नहीं हो रहा है कलर्स की वजह से। सो मैं इसे दिखाती हूँ पेंसिल से। आप जब करोगे सो बी रिमेंबर कि बेस कलर जो है इसके लिए मोस्टली स्पार्कल पेन यूज़ किए जाते हैं। विद that ये इफेक्ट ज़्यादा अच्छा आता है। ओके, आपको क्या करना है ना, थोड़े थोड़े डिस्टेंस पे ऐसे वर्टिकल लाइंस ले लो लॉन्ग एंड then छोटे छोटे, फिर अगेन ऐसे स्मॉल हो रहे हैं। So these are the lines. Okay, long and short lines होते हैं ये वर्टिकल। और इसकी जो बूटी होती है, बूटी में भी वही है, ये ऐसे सेंटर में बड़ी लाइन, फिर छोटे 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 उसके साइड में। ओके, बस यही आपको करना है। So this is the patola. आप इसे वर्टिकल भी दिखा सकते हो और you can show horizontal also. अभी एक ही इसमें मैं दोनों भी दिखा रही हूँ, आपको चाहिए तो आप अलग-अलग दिखा सकते हो सेपरेट। एक तो वर्टिकल यूज़ करो या हॉरिजॉन्टल। लाइंस होती है, इनमें कोई शेप्स नहीं है। सो लाइंस के पैटर्न होते हैं। जस्ट आपको बड़ी सेंटर में बड़ी लाइन लेनी है लॉन्ग, उसके साइड के छोटे-छोटे हो रहे। So this is the patola pattern. Okay fine. Now the next one is bandhani. So bandhani is also famous from the Gujarat. इसके लिए हमें क्या करना है ना, सबसे फर्स्ट तो एक बेस कलर कर लेंगे हम। ओके, नाउ ये थोड़ा सा जब गीला होगा, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा जब गीला होगा, उसी टाइम पे हमें क्या करना है ना, वाइट कलर से छोटा ब्रश लेना है, स्मॉल पॉइंटेड ब्रश लेके हमें डिज़ाइन बनानी होती है। सो, बांधनी का फैब्रिक आपने देखा होगा तो वो जो डिज़ाइंस होती है, बूटी जो होती है, बूंदी होती है उसके ऊपर, वो थोड़ा सा ऐसे स्प्रेड दिखता है। सो, वो इफ़ेक्ट आने के लिए हमने क्या किया है, देखो बेस जब थोड़ा सा गीला है, नीचे का जो बेस कलर है वो, उसी टाइम पे हमें ऐसे डिज़ाइन बनानी है।
Okay, all right. So this one is the bandhani, उसे टाई एंड डाई भी कहा जाता है। Now this one is nature. So nature के लिए आपको जो भी चाहिए वो आप बना सकते हो। सो नेचर में मोस्ट ऑफ तो ग्रीनरी फर्स्ट हम इमेजिन करते हैं। सो नेचर है तो obviously green colour goes with the nature. फिर मैं यहाँ पे कुछ मैं लीफ बना रही हूँ बिग साइज़ के। शेप्स आपके चॉइस के अकॉर्डिंग आप ले सकते हो। बेस कलर भी आप चेंज कर सकते हो। If you want you can use different base colour. Shading must होता है। शेडिंग करने से क्या होता है, वो रियलिस्टिक इफेक्ट आता है, अच्छा दिखता है आपके जो स्केचेस होते हैं वो। सी मैंने dark green colour, light green colour और थोड़ा सा मैं येलो कलर से यहाँ पे शेडिंग किया हुआ है। Okay, so use that. So whatever आपको जो भी करना है आप इसमें कर सकते हो डिज़ाइंस। सो मोस्ट ऑफ मैं तो अभी यही दिखा रही हूँ, और कुछ आपको चाहिए तो ये छोटे से कुछ मैं स्टेम्स दिखा रही हूँ एंड इन पे कुछ स्मॉल फ्लावर्स।
सी मैं ये कम्प्लीटली ऐसे फिल करने वाली हूँ, बहुत सारी पत्तियाँ और बीच में ये कुछ पैटर्न ऐसे। ओके, आपको जैसे चाहिए वैसे आप कर सकते हो। सो नेचर में आप ग्रीनरी दिखा सकते हो या स्काई दिखा सकते हो। You can show water, under water जो भी होता है वो सब आप दिखा सकते हो। सो, जो भी है you can show, अर्थ दिखा सकते हो आप। Okay, I am going to fill this with, okay, and now all over if you fill this yellow color, okay, see, okay, so आज हमने यहाँ पे सीखा है प्रिंट्स को। इफ़ ये बांधनी का देखो थोड़ा सा लाइट हो चुका है, अगेन मैं यहाँ पे हाईलाइटिंग करती हूँ इसे। बांधनी इफेक्ट दिखाते हो तो don't show a complete shape, strokes के जैसे ही उसे दिखाना है क्योंकि it is not और स्प्रेड हो जाता है जो भी हम कलर होते हैं वो। तो वैसा दिखाने के लिए अब क्या करना, ऐसे ऐसे स्ट्रोक्स के जैसे हाफ डन दिखाना है हमें, कंप्लीट नहीं करना है जो भी शेप से वो। ओके, सो आज जो हमने टॉपिक यहाँ पे कवर किया है prints, that will be very useful in the fashion illustration. Do practice and assignments complete कर लेना जो भी है कि हर एक प्रिंट जो है हर उसके अलग-अलग पैटर्न्स आप खुद बना के देखो एंड उन्हें यूज़ करना when you do the designing. So thank you so much, keep watching Archanas Fashion Designing. Thank you. Okay, so आज हमने प्रिंट्स ये टॉपिक यहाँ पे कवर किया है। प्रिंट के बहुत सारे पैटर्न्स हमने यहाँ पे सीखा है, इनका प्रैक्टिस करो, आपकी जो असाइनमेंट्स होगी उनमें आप यूज़ करना एंड do practice, हर एक पैटर्न को बहुत रिपीटली प्रैक्टिस करना। So thank you so much, keep watching Archanas Fashion Designing.